Hello friends, welcome to my channel Arti lal ki duniya. तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से आपके लिए बहुत ही टेस्टी और एकदम न्यू snacks की रेसिपी लेकर आई हूँ। और ये इतना ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी होता है कि ये सभी को बहुत ही पसंद आता है और बच्चे हो या बड़े, ये सभी का फेवरेट होता है। और इस रेसिपी को फ्रेंड्स प्लीज़ लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करके अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। और अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में ही बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे मेरे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, एकदम टेस्टी और ये न्यू snacks की रेसिपी बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम इस रेसिपी को बनाएंगे गेहूं के आटे के साथ, जो बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर देखिए, मैंने लिया है एक कप के करीब गेहूं का आटा। इसे मैंने पहले से ही छान लिया था। साथ में ही हमने लिया है एक कप ही मैदा, इसे भी मैंने पहले ही छान लिया था। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच भर के रिफाइंड ऑयल। तो आप चाहें तो यहाँ पर रिफाइंड ऑयल की जगह पर बटर या घी भी इस्तेमाल कर सकती हैं। तो सभी चीज़ें हम नाप कर इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आप कोई कप या कटोरी से इसे नाप कर बनाइएगा। और साथ में ही मैंने टेस्ट के हिसाब से इसमें नमक डाल दिया है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स, चाहे तो आप सिर्फ गेहूं के आटे के साथ इसे बना सकती हैं या सिर्फ मैदे के साथ भी, या दोनों चीज़ें मेरी तरह जैसे मैंने मिक्स करके बनाया है वैसे बना सकती हैं। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। और यहाँ देखिए, अच्छे से मेरा मोयन तैयार हो चुका था। तब मैंने इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड किया है। और अब हम इसका अच्छा सा सॉफ्ट डो बनाएंगे। तो हमें यहाँ पर डो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनाना है, बस मीडियम रखना है, ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो और ना ही बहुत ज़्यादा हार्ड रहेगा। तो यहाँ पर देखिए, अच्छे से मैंने मिक्स करके इसका डो बना लिया है और जो एकदम परफेक्ट है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसे रखेंगे साइड में और इसके लिए अब हम फिलिंग को तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, पैन मैंने गरम कर लिया है और उसमें डाला है एक चम्मच के करीब बटर। तो आप चाहें तो घी डाल लीजिएगा। साथ में ही अब हम इसमें डालेंगे कुटा हुआ अदरक, लहसुन और मिर्च। तो यहाँ मैंने इसे अच्छे से कूट कर डाला है, आप चाहें तो पेस्ट बनाकर डाल लीजिएगा। और यहाँ पर मैंने देखिए तीन से चार हरी मिर्च ली है, थोड़ा सा अदरक लिया था और आठ से दस कली लहसुन की। और इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, जिससे कि इसका क्रंचीनेस बना रहे, तो हम थोड़ा सा ही पकाएंगे। और साथ में ही अब हम इसमें ऐड कर देंगे कटा हुआ प्याज। तो सभी चीज़ें मैंने यहाँ पर जितने भी वेजीज ली हैं सभी चीज़ें मैंने चॉपर में चॉप करके डाला है। आप चाहें तो बारीक काट कर डाल लीजिएगा। और अब मैंने इसमें डाला है बॉयल किया हुआ कॉर्न। और ये सारी चीज़ें बहुत ही टेस्टी लगती हैं इस रेसिपी में, तो इसलिए ज़रूर ऐड करिएगा फ्रेंड्स। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा शिमला मिर्च चॉप किया हुआ। तो वेजीज़ आप अपने हिसाब से जो भी चाहें और जितनी क्वांटिटी में चाहें ऐड कर सकती हैं।
अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं थोड़ा सा कटा हुआ गाजर। तो ये भी मैंने चॉपर में ही चॉप किया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के हिसाब से थोड़ा सा नमक। तो नमक आप थोड़ा ही रखिएगा क्योंकि बाकी चीज़ें भी अभी हमें इसमें ऐड करनी है। और अब इसमें मैंने देखिए एक से डेढ़ चम्मच के करीब शेजवान सॉस ऐड किया है। अगर आपके पास ये सॉस ना हो तो आप टमाटो सॉस ऐड कर लीजिएगा। और अब साथ में ही हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा मेयोनीज़। तो ये मेरा होममेड मेयोनीज़ है जिसका रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है। तो ये मैंने पनीर और हंकट के साथ बनाया है, जो बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही हेल्दी तरीके से मैंने बनाया है। तो आप चाहें तो मेरे चैनल पर जाकर इसकी रेसिपी देख सकती हैं। और अब हम इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी सच में बहुत ही टेस्टी लगती है और बच्चों की तो एकदम फेवरेट है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे बाकी और चीज़ों को। तो यहाँ देखिए मैंने थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डाला है इसमें आधे चम्मच के करीब। साथ में ही हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच ही करीब pizza मिक्स। तो यहाँ पर देखिए pizza मिक्स आपके पास ना हो तो आप कोई भी सीजनिंग इसमें डाल सकती हैं जो भी आपके पास हो। तो साथ में ही मैंने इसमें डाला है ओरिगेनो थोड़ा सा ही आधे चम्मच के करीब। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। तो ये सभी चीज़ें जो हम pizza में इस्तेमाल करते हैं वही सारी चीज़ें डाल रहे हैं, जिससे ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है, बिल्कुल मार्केट स्टाइल बनकर तैयार होगा। और खाने वाले आपकी तारीफ़ किए बिना रुकेंगे नहीं, क्योंकि बिल्कुल मार्केट वाली ही टेस्ट आने वाली है इससे। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब ये फिलिंग हमारी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। तो यहाँ पर देखिए मेरा आटा भी रेस्ट कर चुका है लगभग पाँच मिनट। तो यहाँ पर देखिए अब हम इसे अच्छे से एक बार फिर से सॉफ्ट कर लेंगे और अब हम इसे चार पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। तो यहाँ मेरा जितना आटा था मैंने उसके हिसाब से इसे चार पार्ट में डिवाइड किया है। तो आपके पास जितना आटा हो आप उसी के हिसाब से इसे डिवाइड कर लीजिएगा। और बिल्कुल अच्छे से हमें इसे बेल लेना है, जैसे कि हम रोटियों को बेलते हैं एकदम पतला। तो जितना पतला हो सके आप उतना पतला इसे बेल लीजिएगा। और क्योंकि इसे जब हम छानेंगे तो ये एकदम क्रिस्पी और टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे अच्छे से पतला बेल लिया था और इसके साइड वाले पार्ट को काट कर हम हटाकर इसे रेक्टेंगल शेप देंगे। तो यहाँ पर मैंने साइड के सारे पार्ट को काट कर हटा दिया है और बिल्कुल परफेक्ट साइज़ में इसे हमें काटना है। तो जितना बड़ा स्ट्रिप्स हम रखेंगे उसी के हिसाब से हमें सभी को रखना होगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने एकदम अच्छे से परफेक्ट स्ट्रिप्स काट लिए हैं और इसी तरीके से अब हम बाकी स्ट्रिप्स भी काट लेंगे। तो चलिए बाकी स्ट्रिप्स को भी हम काट कर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से मैंने दूसरी लोई भी ली है और बिल्कुल ऐसे ही हम इसे भी बेल कर तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, है ना बहुत ही इजी रेसिपी और सबसे अच्छी बात है ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो रेसिपी अगर आपको अच्छी लग रही है वो फ्रेंड तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर भी कर दीजिएगा।
और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने ऐसे ही करके दूसरे वाले स्ट्रिप्स भी काट लिए हैं। तो यहाँ पर भी मैंने उसी साइज़ के स्ट्रिप्स को काटा है और बस इसी तरीके से हम सारे स्ट्रिप्स बनाकर तैयार कर लेंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देखिए स्ट्रिप्स तो तैयार हैं और इधर हमारी फिलिंग भी ठंडी हो चुकी है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे सबसे मेन इंग्रेडिएंट्स। तो ये हमारा है मोज़रेला चीज़, जो बच्चों की फेवरेट होती है और बड़ों की भी। तो यहाँ पर जितना हो सके आप चीज़ ऐड कर लीजिएगा। और यहाँ पर देखिए मैंने लगभग आधी कटोरी के करीब चीज़ ऐड किया था, तो थोड़ा सा मुझे कम लगा तो मैंने और ऐड कर लिया। और अब हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और चलिए अब हम पफ बनाना स्टार्ट करते हैं। और अब हम इसके लिए एक स्लरी बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक चम्मच मैदा में थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स किया है और ये परफेक्ट स्लरी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो चलिए हम अब पफ बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम एक स्ट्रिप ले लेंगे और इसके चारों तरफ अब हम स्लरी लगा लेंगे, जिससे कि इसे चिपकाने में बहुत ही हेल्प हो जाएगी। तो यहाँ पर चारों तरफ हम इसके अच्छे से लगा देंगे और यहाँ पर मैंने आधे पर ही लगाया है क्योंकि हमें इसे फोल्ड करना होगा। और फिलिंग को भी अच्छे से हम मिक्स करके फिर से और इस पर डाल देंगे। तो फिलिंग अच्छे से इस पर डालिएगा, जिससे कि ये खाते समय बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने अच्छे से फिलिंग को भर दिया है, लगभग दो चम्मच के करीब मैंने इस पर फिलिंग डाला है और इसे फोल्ड करते हुए हम अच्छे से इसे सेप देंगे। तो यहाँ मैंने इसे अच्छे से चिपकाते हुए फोक की हेल्प से इसे सेप दिया है। तो आप चाहें तो अपने हिसाब से कोई भी डिज़ाइन इस पर दे सकती हैं, लेकिन मैंने बिल्कुल मार्केट स्टाइल पफ बनाकर तैयार किया है। और ये देखिए कितने अच्छे से ये बनकर तैयार हो गया है। तो लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट स्टाइल ये पफ। और अब हम इसी तरीके से बाकी के पफ को भी बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ देखिए मैंने एक पहले से तैयार रखा था और चलिए दूसरा भी मैं आपको बनाकर दिखा देती हूँ। तो बस इसी तरीके से बाकी सारे पफ को भी बनाएंगे हम। फटाफट से बन जाता है, कोई भी झंझट नहीं करना है और ना ही इसे बहुत ज़्यादा टाइम लगता है बनने में। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से मैंने कुछ पफ बनाकर रख लिए हैं। तो चलिए अब हम इसे छान लेते हैं। तो यहाँ पर कढ़ाई भी अच्छे से गर्म हो गई थी और स्लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे हम छानेंगे। तो बिल्कुल भी जल्दीबाजी नहीं करिएगा, इसे स्लो टू मीडियम फ्लेम पर ही धीरे-धीरे अच्छे से क्रिस्पी हो जाने तक छानिएगा। तो यहाँ देखिए मैंने जब एक साइड से ये क्रिस्पी हो गया तभी मैंने इसे पलटा है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स कितना ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी लग रहा है ये। तो ये बहुत ही आसान रेसिपी है फ्रेंड्स, इसे आप ज़रूर बनाइएगा, ज़रूर ट्राई करिएगा। और यकीन मानिए एक बार बनाने के बाद इसे आप खुद ही बार-बार बनाना चाहेंगे क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में।
तो बस इसी तरीके से मैंने सारे पफ को छान कर रख लिया है। तो फ्रेंड्स देखिए बिल्कुल मार्केट स्टाइल ये हमारा mcpuff Pocket pizza बनकर बिल्कुल तैयार है और कितनी इजी रेसिपी है ये। तो लग रही है ना टेस्टी। तो इसे मैंने सर्व किया है टमाटो सॉस के साथ। तो आप चाहें तो इसे मेयोनीज़ के साथ या आपको जो भी पसंद हो सॉस उसके साथ सर्व कर सकती हैं। तो ये कितना ज़्यादा क्रिस्पी है। चलिए मैं इसे आपको तोड़कर दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए कितना ज़्यादा क्रिस्पी है ये तोड़ने में और अंदर से फिलिंग भी अच्छे से भरी हुई है और चीज़ भी अच्छे से दिख रहा है। तो है ना बहुत ही यमी रेसिपी। तो फ्रेंड्स ये हमारा Domino's style McPuff pocket pizza बनकर बिल्कुल तैयार है। तो आप भी इसे ज़रूर बनाइएगा और कैसी लगी रेसिपी प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और ये रेसिपी आप कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ मुझे कमेंट करके ये भी ज़रूर बताइएगा। और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करके अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और साथ में ही बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करिएगा जिससे मेरे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, ऐसी ही टेस्टी और डिलीशियस रेसिपी के साथ अगली वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।